हलो गाईस, वेलकम बैक माई न्यो ब्लॉग, तो मैं बहुत दिनों के बाद ब्लॉग मना रही हूँ, क्यूंकि, क्यूंकि, क्यूंकि छोड़िये, कुछ टेंसन, कुछ प्रॉब्लम, एनिफिंग, ये देख रहे हैं गाईस, ये क्या है, इसको हम लोग संथी बोलते हैं, पावली जो होता है, उसमें पहले तो बता देते हैं, कि ये क्या है, ये है, ये है, सनाई जानते होंगे, सनाई का पेर होता है, इसके छिलका का रसी बनता है, जो की छिला चुका है, इसका रसी बनता है, इसी का रसी बनता है, और फिर इसका यूज होता है, एक तो जलावन में होता है और सबसे ज्यादा इसका यूज मित लांचल में वो दीपावली के दिन होता है हुक्कापाती में इसमें खड और संथी इसको बोलते हैं संथी का यूज होता है और इसका बनता है हुक्कापाती और उसके बाद दीपावली के दिन बोलते हैं हुक्कापाती लोई आए और उसके बाद जो है बोलते हैं लक्षमी घौर आवा जम बाहर जा लक्षमी घौर आवा दलिद्रा बाहर जा लचमी घौर आवा जम बाहर जा इसे बोलते हैं तीन बार घर के अंदर लचमी को ले जाते हैं और दलिद्र को जम को बाहर करते हैं और फिर जो है इसको चो वटिया तक ले जाते हैं जलाते हुए और बच्चा लोग इसमें फटा का भी फोर्टा है और ये बता देते हैं हम लोगों के हां इस पार नहीं हुआ इसलिए ये मतलब थोरा सा बचा हुआ है बांकि दूसरे लोगों को दे दियें क्योंकि हमारे हां एक मतलब देथ हो गया था तो इस वज़े से इस बार दीपावले नहीं मना और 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 चट भी नहीं ही होगा तो बचा हुआ है चलिए आप लोगों को चट की धेर सारी सुबकाम नाए बाब बाइ